जब एक लड़की रात को चोरी से खुशी kedarnath मंदिर में, फिर जो हुआ सी सी टी वी में कैद घटना देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कई बार हम नादानी में गलती कर देते हैं बिना सोचे समझे कि फिर उसका परिणाम क्या होगा, और जब गलती महादेव से मिलने के लिए की गई हो तो उसका परिणाम हमेशा अच्छा ही होता है। आज ग्रेटा महादेव के लिए की हुई गलती के बारे में। तो दोस्तों, इससे पहले महादेव के सभी सच्चे भक्त बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें और इसको सब टाइप करना ना भूलें। आज की घटना है जोधपुर में रहने वाली शालिनी। शालिनी अठारह वर्ष की एक लड़की है जिसने बारहवीं की परीक्षा पास की है। शालिनी के पिता एक ट्रक ड्राइवर हैं। ट्रक ड्राइवर होने की वजह से शालिनी के पिता को कई कई दिन घर से बाहर रहना पड़ता था, जिसकी वजह से उन्हें शराब पीने की लत लग गई थी। जब भी उसके पिता घर आते तो उसके माता और पिता में बहस हो जाती और उसके पिता शालिनी की मां को छोटे छोटे बातों पर मारना शुरू कर देते। कभी कभी तो शालिनी भी इसका शिकार हो जाती को उसके पिता की यह हरकतें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। डॉट शालिनी महादेव की बहुत बड़ी भक्ति। जब भी शालिनी के पिता शराब पीकर घर लौटते तो शालिनी महादेव से सिर्फ यही गुजारिश करती कि आज कोई भी मुसीबत ना आए, और शराब पीने वालों की फितरत कहाँ बदलती है। शालिनी ने अपने दादाजी से बहुत प्यार करती थी। सबसे ज्यादा शालिनी के लिए कोई इम्पोर्टेंट था तो वह के दादाजी थे, परंतु पिछले ही वर्ष साले की दादाजी की मृत्यु kedarnath यात्रा के दौरान हो गई थी। साले के अंदर यह तर्क हमेशा थी कि वो भी केदारनाथ जाएगी, क्योंकि उसके दादाजी उसकी दादीजी उससे कहा करते थे कि महादेव के पास सभी समस्याओं का हल होता है। साल में अपनी परिस्थिति और अपनी समस्याओं का हल ढूंढने के मकसद से वहां जाना चाहती थी। डॉट वह अपने घर अपने माँ बाप दोनों से अत्यंत परेशान हो चुकी थी। डॉट रोज के झगड़े, रोज की मारपीट सेवा दंग आ चुके थे। डॉट उसने तय किया कि अब वह किसी को बिना बताए केदारनाथ के लिए निकल जाएगी। डॉट शालिनी ने किया भी ठीक वैसा ही। एक राज्य उसके माता पिता सो रहे थे। डॉट चुपके घर से केदारनाथ के लिए नेपाल बढ़ी। शालिनी के मन में उसके दादाजी की यादें और उसकी की हर एक बात मन में चल रही थी। डॉट देखते ही देखते शालिनी केदारनाथ पहुंची। डॉट केदारनाथ आते ही उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। डॉट फिर भी उसी अवस्था में शालिनी ने तय किया कि धीरे धीरे केदारनाथ की पर्वतों पर चलकर महादेव की द्वार जाएगी। डॉट साल में किसी तरह आज ही महादेव के दर्शन करना था, क्योंकि वो घर से चोरी छुपकर आई थी। डॉट तो ज्यादा दिनों तक बाहर नहीं रह सकती थी। डॉट धीरे धीरे वो महादेव के मंदिर तक जा पहुंची और उसके पहुंचने में काफी देर हो गई थी। डॉट करीबन रात के आठ बज गए थे। डॉट अब केदारनाथ धाम के दरवाजे बंद होने का समय हो चुका था। डॉट स्टालिन ने सोचा कि पहले वो कुछ खा ले फिर महादेव की दर्शन कर वापस लौट जाएगी। डॉट पर खाते भर में मंदिर का कपाट बंद हो गया। डॉट साल में परेशान हो गई क्योंकि उसे जल्द ही वापस जाना था। डॉट महादेव से कहने लगी कि अब इतनी दूर आकर तो मैं यूं ही नहीं जाऊंगी। छाले ने तो जिद पकड़ ली कि वह बिना महादेव के दर्शन के घर वापस नहीं जाएंगे। शालिनी के मन में विचार आया कि क्यों ना जब सभी सो जाएंगे तब मैं जाकर एकांत में महादेव की दर्शन कर लूंगी। शालिनी वहीं भीम सेवा पत्थर के पास जाकर बैठ गई और सब सोने का इंतजार करने लगे। रात के बारह बजे थे। डॉट शालिनी को लगभग सभी सो गए होंगे। डॉट चुपके से जाकर महादेव की दर्शन कर लेते हैं। डॉट और फिर यहाँ से निकल जाऊंगी। डॉट शालिनी उठी और मंदिर के अंदर चुपके से घुस गई। उसे नहीं पता था कि केदारनाथ मंदिर के अंदर सी सी टी वी कैमरा लगा हुआ है। डॉट वह जब अंदर गई तो वहां उसने देखा कि बूढ़ा व्यक्ति बैठकर महादेव की मूर्ति के पास ध्यान कर रहा है। डॉट वह सोचने लगे कि शिव मंदिर की पुजारियों ने तो कहा था कि कपाट बंद होने पर किसी को दर्शन नहीं मिल सकते। डॉट फिर यह बूढ़ा व्यक्ति यह कैसे आ गया? वह समीर गई। उसने देखा बूढ़ा व्यक्ति तो उसके दादाजी थे। डॉट अदृश्य देखकर सालने की पैरों तले जमीन खिसक गई, पर ऐसा कैसे संभव है? उसके दादाजी तो एक साल पहले ही महादेव के पास चले गए थे। डॉट फिर वह यहाँ बैठकर कैसे ध्यान कर सके? कुछ ना कुछ सोच ही रही थी कि तब तक उस बूढ़े व्यक्ति ने कहा, शालिनी। डॉट वह सोचने लगे कि मेरा नाम भी पता है, यह कौन है? बूढ़े व्यक्ति ने शालिनी से कहा कि तुम बहुत हिम्मत वाली हो, अब कभी भी हिम्मत मत हारना। डॉट तुम्हारे पिता तुम्हारे ही कारण ठीक हो जाएंगे। यदि कोई उनकी लत ठीक कर सकता है और अपनी माँ का ख्याल रख सकता है तो सिर्फ तुम। ऐसा सुनकर शालिनी को काफी हिम्मत मिली। डॉट उसने हाथ जोड़कर अपने दादाजी से कहा कि वह अब अपने पिता के साथ नहीं रहना चाहती है। डॉट फिर उस बूढ़े व्यक्ति ने उसे समझाया और कहा कि अपनी जिम्मेदारियों से कायर भागते हैं। डॉट तुम कायर नहीं हो, स्टालिन ने मंदिर में चोरी चिपके घुसी है। डॉट यह बात सिखाती कैमरे में कैद हो गई थी और मंदिर की पुजारियों ने उसे देख लिया। डॉट शालिनी बूढ़ा व्यक्ति से बात कर रही होती थी कि तभी मंदिर के पुजारी आ गए। डॉट उन्होंने शालिनी को फटकार लगाई कि वह चोरी से मंदिर में क्यों घुसी। शालिनी ने कहा कि वह अपने दादाजी से बात कर रही थी। डॉट पुजारियों ने कहा कि कौन, यहाँ तो कोई भी नहीं। लेने के पीछे मुड़ी तो सच में वहाँ कोई नहीं था। डॉट वह अत्यंत आश्चर्य रह गई। डॉट आश्चर्य वाली बात तो यह थी सी सी टी वी में शालिनी के अलावा और कोई भी नजर नहीं आया। डॉट चांदनी मंदिर से निकल पड़ी और फिर भी उसके मन में सवालों के पुल बंधे हुए थे और फिर उसे एहसास हुआ कि दादाजी के रूप में उसके महादेव उसे दस दिए थे। डॉट यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। डॉट वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल सब्सक्राइब करने मत भूलिए।